लोकसभा चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष AKHILESH YADAV की मुसीबतें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। Rajya Sabha चुनाव में सात विधायकों की नाराजगी तो पहले ही खुलकर सामने आ चुकी है, तो वहीं उसके अपने सहयोगी भी पीडीए को लेकर उन पर सवाल उठा चुके हैं। इस बीच सपा के लिए एक नई मुसीबत पश्चिमी यूपी से देखने को मिल रही है, जहां मुस्लिम नेताओं को संभालना पार्टी के लिए मुसीबत साबित हो रहा है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV uttar pradesh की स्पेशल स्टोरी। मैं आपके साथ रोहित कुमार। आज की स्पेशल स्टोरी में बात होगी यूपी के सियासी गर्माहट की, जिसमें AKHILESH की पार्टी टूटती नजर आ रही है। क्या है पार्टी में कलह, क्या है इसकी वजह, ये सब आज की स्पेशल स्टोरी में। साल 2019 के चुनाव की बात करें तो पश्चिमी यूपी में सपा, बसपा और राष्ट्रीय लोकदल को बीजेपी के मुकाबले पराजय का सामना करना पड़ा था, क्योंकि यहां मुस्लिम और दलितों ने बड़ी संख्या में बीजेपी के पक्ष में वोट किया। लेकिन इस बार परिस्थितियां अलग हैं। आरएलडी एनडीए के साथ हो गई है और बसपा ने अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। सपा के सामने यहां मुस्लिम वोटरों को सहेजे रखने की चुनौती होगी। इसकी वजह यह है कि कई बड़े मुस्लिम नेता AKHILESH YADAV से नाराज हैं। सपा का चुनाव हारना तय, हिंदुओं के बाद मुसलमानों ने छोड़ा AKHILESH का साथ। मुस्लिम नेता AKHILESH YADAV से क्यों है नाराज, कैसे मिलेगा AKHILESH को मुसलमानों का साथ? सपा से नाराज मुस्लिम नेताओं में एक नाम बदायूं के बड़े नेता SALIM SERVANI का है, जिन्होंने हाल ही में राष्ट्रीय महासचिव पद से इस्तीफा दे दिया था। उनके अलावा ABID Raza भी नाराज बताए जा रहे हैं। इस लिस्ट में एक नाम बरेली से विधायक शहजील इस्लाम का भी है। ऐसा इसलिए क्योंकि Rajya Sabha के लिए हुई वोटिंग में उनका मतपत्र अमान्य घोषित किया गया था। Rampur से AZam Khan और उनके बेटे Abdullah Azam दोनों ही जेल में हैं। ऐसे में सपा संगठन में बिखराव देखने को मिल रहा है। संभल से सपा सांसद रहे डॉक्टर शफीकुर रहमान बर्क का निधन हो गया। ऐसे में सपा के लिए नए चेहरे को तलाशना मुश्किल हो रहा है। इन सीटों पर हो सकती है सपा को परेशानी। पश्चिम यूपी के मुरादाबाद मंडल में पांच सीटें बिजनौर, संभल, अमरोहा, Rampur और मुरादाबाद आती है। इन सीटों पर मुस्लिम मतदाता निर्णायक भूमिका निभाते हैं। वहीं सहारनपुर, मेरठ, कैराना सीट पर मुस्लिम बहुतायत संख्या में रहते हैं। माना जा रहा है कि सपा के मुस्लिम नेता अल्पसंख्यकों को उचित प्रतिनिधित्व नहीं देने से नाराज बताए जा रहे हैं। ऐसे मुस्लिम को नाराजगी सपा को मुश्किल में डाल सकती है। इन तमाम बातों के बीच सपा नेताओं का मानना है कि जल्द ही सब ठीक हो जाएगा। सपा सांसद एस टी हसन ने कहा कि जो नाराज हैं उन्हें मना लिया जाएगा। अमरोहा से बसपा सांसद रहे दानिश अली और सहारनपुर के इमरान मसूद पहले ही कांग्रेस के पाले में आ गए हैं। वहीं कैराना सीट पर सपा के हसन परिवार को साधने में जुटी है।
यहां से टकरा हसन को उम्मीदवार बनाया गया है। इसके अलावा पार्टी भी नेताओं से बात कर रही है। बता दें कि समाजवादी पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। एक के बाद एक सपा के मुस्लिम नेताओं के तीखे बयान सामने आ रहे हैं। कई मुस्लिम नेता पहले ही पार्टी से इस्तीफा दे चुके हैं। ये सारा इस्तीफा यूपी के पिछले विधानसभा चुनाव के दौरान आए थे, जिसमें और भी नाम जुड़ते चले जा रहे हैं। मुस्लिम नेता जो पहले ही छोड़ चुके हैं सपा का साथ। पहला नाम डॉक्टर शफीकुर रहमान बर्क का है। संभल से समाजवादी पार्टी के सांसद डॉक्टर शफीकुर रहमान बर्क अपनी ही पार्टी पर हमला बोल चुके हैं। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा था कि भाजपा के कार्यों से वह संतुष्ट नहीं है। भाजपा सरकार मुसलमानों के हित में काम नहीं कर रही। भाजपा को छोड़िए, समाजवादी पार्टी भी मुसलमानों के हितों में काम नहीं कर रही है। दूसरा नाम डॉक्टर मसूद अहमद का है। मसूद ने सपा मुखिया AKHILESH YADAV पर जमकर निशाना साधते हुए AKHILESH को तानाशाह तक कह दिया था। साथ ही सपा पर टिकट बेचने का आरोप भी लगाया था। इसके अलावा तीसरा नाम सिकंदर अली का है। सहारनपुर के सपा नेता सिकंदर अली ने पार्टी छोड़ दी। पार्टी छोड़ते हुए सिकंदर ने कहा था कि हमने दो दशक तक सपा में काम किया है। सपा अध्यक्ष कायर की तरह पीठ दिखाने का काम कर रहे हैं। मुस्लिमों की उपेक्षा की जा रही है। सिकंदर ने कहा था कि सपा के बड़े-बड़े मुस्लिम नेता जेलों में बंद हैं, लेकिन AKHILESH YADAV की चुप्पी पीड़ा पहुंचाने वाली है। चौथा नाम अदनान चौधरी का है। मुलायम सिंह यूथ ब्रिगेड सहारनपुर के जिला उपाध्यक्ष अदनान चौधरी ने भी AKHILESH YADAV पर आरोप लगाते हुए पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। अदनान चौधरी का कहना था कि मुस्लिमों पर हो रहे अत्याचार पर AKHILESH YADAV की चोंच बिल्कुल बंद है। अगला नाम कासिम राइन का है। सुल्तानपुर के नगर अध्यक्ष कासिम राइन ने भी अपने सभी पदों से इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने कहा था कि AKHILESH YADAV को मुसलमानों पर होने वाले अत्याचारों के खिलाफ आवाज उठाने में कोई रुचि नहीं है। AZam Khan का पूरा परिवार जेल में डाल दिया गया, पर AKHILESH YADAV नहीं बोले। नाहिद हसन को जेल में डाल दिया गया और शहजील इस्लाम का पेट्रोल पंप गिरा दिया गया, लेकिन सपा अध्यक्ष ने इस पर चुप्पी साधी रखी। इसके बाद नाम आता है इरशाद खान का। सपा सरकार में दर्जा प्राप्त राज्य मंत्री रहे इरशाद खान ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष AKHILESH YADAV पर मुसलमानों की अनदेखी करने का आरोप लगाया। इरशाद ने कहा कि मुसलमान हमेशा से समाजवादी पार्टी के साथ रहा है, लेकिन उसे सत्ता और संगठन में भागीदारी नहीं मिल पाई है। इसके अलावा समाजवादी पार्टी बिजनौर के नूरपुर ब्लॉक अध्यक्ष मोहम्मद हमजा शेख भी पार्टी छोड़ चुके हैं। हमजा शेख ने कहा था कि AKHILESH YADAV मुस्लिमों से कतराते हैं, वह मुसलमानों पर हो रहे जुल्मों को देखकर भी चुप रहते हैं। AKHILESH YADAV सिर्फ ट्विटर पर ही राजनीति करते हैं। मुस्लिम वर्ग का कहना है कि मुस्लिमों को टारगेट किया जा रहा है, उन पर हो रही कार्रवाई के खिलाफ AKHILESH कोई आवाज नहीं उठा रहे हैं। यहां तक कि एक बार भी इसको लेकर AKHILESH ने बयान नहीं दिया। कुछ एक्सपर्ट कहते हैं कि मुसलमान चाहते हैं कि विधानसभा में AZam Khan को कम से कम नेता प्रतिपक्ष बनाया जाना चाहिए था। मुसलमानों का कहना है कि अगर चुनाव जीत जाते तो AKHILESH मुख्यमंत्री बनते, लेकिन हार के बाद तो कम से कम आजम को उचित सम्मान दिया जाता। मुस्लिम नेताओं की नाराजगी की एक बड़ी वजह यह भी है कि पार्टी छोड़ने वाले ज्यादातर नेताओं का कहना है कि चुनाव में मुस्लिमों ने एकजुट होकर समाजवादी पार्टी के लिए वोट किया, लेकिन सपा के यादव वोटर्स ही पूरी तरह से उनके साथ नहीं आए। इसके चलते चुनाव में हार मिली। इसके बाद भी मुस्लिमों से जुड़े मुद्दों पर AKHILESH का नहीं बोलना नाराजगी को बढ़ा रहा है। AZam Khan की नाराजगी की खबरें सामने आने के बाद से ही अलग-अलग दल उन्हें अपनी पार्टी में शामिल होने का ऑफर दे रहे थे। सबसे पहले AIMIM ने उन्हें प्रदेश अध्यक्ष बनाने का ऑफर दिया था, फिर कांग्रेस ने उन्हें राष्ट्रीय नेता बनाने की बात भी कही थी। इतना ही नहीं, बसपा सुप्रीमो मायावती ने लोकसभा चुनाव 2024 से पहले नगर निकाय चुनाव में मुस्लिम मतदाताओं का मन पढ़ने के लिए बड़ा दांव खेला था। उन्होंने नगर निगम में महापौर पद के चुनावी मैदान में 17 में से 11 मुस्लिम उम्मीदवार उतारे थे, जबकि वर्ष 2017 के चुनाव में बसपा ने 16 सीटों पर मात्र दो मुस्लिम उम्मीदवारों को टिकट दिया था। शहरों में सरकार बनाने की रणनीति में मायावती की नजर लोकसभा 2024 के चुनाव पर है। दलितों को मायावती अपना काडर वोट मानती है। ऐसे में बसपा की कोशिश है कि किसी भी तरह से मुस्लिम बसपा के साथ आ जाए। यही कारण है कि नगर निकाय चुनाव में चौंसठ प्रतिशत से ज्यादा टिकट मुस्लिम उम्मीदवारों को दिया गया था। पहले चरण के चुनाव के लिए बसपा ने 10 में से 6 मुस्लिम उम्मीदवारों को टिकट दिया था। वहीं दूसरी चरण में 7 में से 5 मुस्लिम उम्मीदवारों को मैदान में उतारा था। यह संख्या पिछले चुनाव से 5 गुना से भी ज्यादा थी। पिछले नगर चुनाव में केवल अलीगढ़ और बरेली में बसपा ने मुस्लिम प्रत्याशियों को टिकट दिया था। दरअसल मायावती इस फॉर्मूले पर एक प्रयोग करना चाह रही है। बता दें कि विधानसभा चुनाव में मुस्लिमों ने बड़ी ताकत के साथ सपा को वोट दिया था। इसके बावजूद सपा बहुमत से काफी दूर रही। उधर बसपा की नैया भी चुनाव में डूब गई। बसपा से मात्र एक ही प्रत्याशी चुनाव जीत सका था। यहां तक कि बसपा का काडर वोटर भी खिसका। अब मायावती दोनों को एक साथ जोड़ने की मुहिम में लगी है। पर बड़ा सवाल यह है कि यह चाल कितनी सफल होती है। बसपा थिंक टैंक का मानना है कि यदि दलित और मुस्लिम साथ आ गए तो न केवल निकाय चुनाव बल्कि लोकसभा चुनाव तक की राह आसान होगी। जब भी ये दोनों एक साथ आए बसपा को लाभ हुआ है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।